प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने बहत्तरवें जन्मदिन पर देश को चीते के रूप में एक नायाब तोहफा दिया है। ये चीते अफ्रीका कॉन्टिनेंट के एक देश नामीबिया से भारत के kuno national park में लाए गए हैं, जिनमें से तीन मेल और पांच फीमेल चीते हैं, यानी कि कुल आठ चीते भारत में लाए गए हैं। यहाँ पर आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि भारत में शेर यानी कि लॉयन, बाघ यानी कि जिसे टाइगर कहा जाता है, लेपर्ड जिसे तेंदुआ कहते हैं, ये सभी पाए जाते हैं, किंतु भारत में एक भी चीते नहीं थे। यही कारण था कि भारत ने नामीबिया से आठ चीते मंगवाए हैं। और यहाँ पर चीतों को देने से पहले नामीबिया ने भारत में वन्य जीवों के संरक्षण को लेकर पिछले वर्षों का ट्रैक रिकॉर्ड भी देखा था। kuno national park की व्यवस्था देखकर नामीबिया से आए अधिकारियों का यह कहना था कि चीतों को रखने के लिए इतनी अच्छी व्यवस्था तो उनके वहाँ पर भी नहीं है। इसके बाद मालवाहक बोइंग विमान में चीतों को भरकर इन्हें नामीबिया से ग्वालियर एयरपोर्ट पर उतारा गया। वहां इनका हेल्थ चेकअप हुआ। इसके बाद सभी चीतों को वायुसेना के हेलीकॉप्टर से kuno national park में लाया गया। अब बात करते हैं कि भारत में बिल्ली प्रजाति के जीवों की कुल संख्या कितनी है। सबसे पहले अगर हम टाइगर की बात करें तो दुनिया में 75 परसेंट से ज़्यादा आबादी भारत में है टाइगर की, और वर्तमान में भारत में 18 राज्यों में कुल तिरपन टाइगर रिजर्व हैं। पहले बावन टाइगर रिजर्व हुआ करते थे, लेकिन हाल ही में छत्तीसगढ़ राज्य में तिरपनवां tiger reserve Guru Ghasidas national park को बनाया गया है। भारत में टाइगर यानी कि बाघों की कुल संख्या तीन हज़ार है। वहीं शेर जिसे लॉयन कहा जाता है उनकी संख्या छः सौ चौहत्तर से अधिक है और वहीं बारह हज़ार आठ सौ बावन तेंदुए हैं। और चीतों की बात करें तो अब तक भारत में एक भी चीते नहीं थे, लेकिन अब वर्तमान में आठ चीते हमने नामीबिया से मंगवा लिए हैं। इस कारण से अब भारत में कुल आठ चीते हैं। अब हम समझते हैं कि चीता बिल्ली के अन्य प्रजातियों से इतना खास क्यों है, क्योंकि एक चीता तीन सेकंड में 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पकड़ सकता है और इसकी मैक्सिमम स्पीड 140 किलोमीटर प्रति घंटा हो सकती है। इनके पंजे बहुत कठोर और कम गोल होते हैं, जिससे इन्हें रफ्तार मिलने में बहुत मदद मिलती है और इनकी लंबी पूंछ नाव की पतवार की तरह काम करती है। इसकी मदद से यह रफ्तार में भी तेज़ी से मुड़ सकते हैं। इनके शरीर की बात करें तो इनका शरीर बहुत ही ज़्यादा फ्लेक्सिबल होता है और इनका छोटा सिर हवा के प्रतिरोध को कम कर देता है। और वहीं एक वयस्क चीता पाँच दिन में एक बार शिकार करता है और तीन से चार दिन में एक बार वह पानी पीता है। अब इस बिल्ली प्रजाति के जीव की कुछ कमियों को देख लेते हैं। इस बात में कोई कमी नहीं है कि ये एक फर्राटेदार रेसर है, लेकिन ये मैराथन धावक नहीं है, क्योंकि ये अधिक समय तक अपनी गति को कायम नहीं रख पाता है। दूसरी कमी इसकी ये है कि चीता शिकार पकड़ने के बाद इतना थक जाता है कि इसे कुछ समय के लिए आराम की ज़रूरत होती है और यही कारण है कि इसका शिकार तेंदुआ, भेड़िए और जंगली कुत्ते उठाकर ले जाते हैं। चीता कम समय में शिकार करने के लिए जाना जाता है। यदि वह अपने फुल रफ्तार के 20 सेकंड के भीतर शिकार नहीं पकड़ पाता तो वह अपना प्रयास छोड़ देता है। वहीं चीते शेर और बाघ की तरह दहाड़ते नहीं हैं, ये गुर्राते हैं। इनकी उम्र 10 से 12 वर्ष तक होती है। ठीक, तो दोस्तों आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि क्या चीते पेड़ पर चढ़ सकते हैं। ठीक, तो दोस्तों आज की क्लास को यहीं तक रखते हैं। मैं आशा करता हूं आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।